हेलो एव्रिवन वेल्कम बैक टूर ओन चैनल आज हम करने जा रहे हैं आपकी वोक्षीट नंबर फाइफ सिब्जिक्ट साइंस क्लास 10 हमारी देट 14 अफ चुलाई के लिए तो चलिए शूरो करते हैं आज की वोक्षीट में हमें electronic configuration के बारे में पढ़ना है कल हमने introduction किया था electrons प्रोटोन उसमें एक च्छुटा सा mistake हो गया था जो table थी उसके अंदर हमने electron के नीचे positive लिख दिया था और proton के नीचे हमने डिसकस किया था कि जो इलेक्ट्रोंस है वो नुकलिस के चालो तरफ खूमते हैं है ना तो आप सोचते होगे कि जो रिवोल करते हैं रेंडमली करते हैं या फिर कोई रूल है उनका घूमने का ठीक है तो वहाँ पर सर्टेन कुछ रूल्स होते हैं उन रूल्स को हम जाने दुश्याँ'll का या फिर सल्च भालते है जिसके यह यह वह घूमते दिशर होगे तो यह सोँ दो और इमस्वानों करते हैं उसको हम रिप्रीजंट करते हैं का यह क्या होता है के सारीजक्ट हे जो नुकलिस है जो first वाला है ये क्या है आपका K shell उसके बाद जो second वाला है ये होता है L shell third वाले को M shell और fourth वाला क्या होता है N shell ठीक है इस तरीके से तो दूसरा point के अध्यान रखना है जो maximum number of electrons होते हैं shell के अंदर मतलब दूसरा जो first shell है इसके अंदर कितने होंगे दूसरे के अंदर कितने इलेक्ट्रोंस आ सकते हैं ऐसा नहीं है कि पहले के अंदर आप 8 गुसादो 20 गुसादो fix होते हैं electrons की इस से ज़धा नहीं हो सकते तो वह जो होते है वह एक formula से given होते है जो formula होता है 2N square, यह formula होता है, ठीक है न, क्या होता है, 2N square, तो यहाँ पे जो N है, यहाँ पे N को 1 रखोगे, किसके लिए, के के लिए, यह first shell है, N के लिए, 2L के लिए, second shell के लिए, third shell के लिए, and 3 रखोगे, fourth shell N के लिए, and 4 रखोगे, ठीक है, तो मतलब N की value put करो, यहाँ पे 2N square में, के shell के लिए, क्या होगी, N का square, मतलब 1 का square, कितना हो जाएगा, 2 ही आ जाएगा, मतलब जो के shell है न, उसमें maximum, बस दो ही electron आ सकते, कि यहाँ होगे, एक यहाँ होगे, बस दो ही electron आ सकते, के shell में, ठीक है, दूसरा है L shell, L shell में कितने आ सकते, 2N square, N L के लिए क्या होगा, 2 होगा, 2 का square 4, 2 4 जा 8, जो दूसरा है L, उसमें सिर्फ कितने आ सकते है, 8 electrons आ सकते है, ठीक है, 8 electron आ सकते हैं, तीसरा है M shell, M shell में कितने आ सकते है, M के लिए, N कितना होगा, 3 होगा, 3 का square 9, 2 9 जा 18, जो 3rd है उसमें कितने आ सकते हैं 18 एलेक्ट्रोंस आ सकते हैं और जो 4th है N शेल N कितना होगा 4 तो 4 का square 16, 16 तूचा 32 जो N शेल है N के शेल के अंदर maximum 32 आ सकते हैं जो सबसे बाहर वाला होगा वैसे तो यहां पर 18 बतिस है निक ठीक है लेकिन अगर इंटर्नल में आते हैं इनके अलावा और भी कोई शेल है बाहर ठीक है लेकिन अगर वह लास्ट है ना तो लास्ट में 32 रठाला नहीं आ सकते हैं लास्ट शेल में हमेशा 8 मैक्सिमम करते हैं कैसे करेंगे देखो फॉर्स आपको दिया हुआ है नीम ओफ हाइल्यमेंट है हाइड्रोजिन है हाइड्रोजिन को सिंबल क्या है है एक से हम दर्शाते हैं टोटल नंबर ओफ इलेक्ट्रों इसमें वान होगे मतलब जोसका अटॉमिक नंबर होगा तो इसमें वन ह लिए लिए से दर्शाते हैं इसका अटॉमिक नंबर इसका जो नंबर ओफ लेक्ट्रों से हो कितना होता है तीन तो तीन होता है तो पहले में तो सिर्फ दो आ सकते हैं तो दो पूरे यहां लिग दिये लेकिन तीन था एक बच गया ना तो वह एक एल शेल में चला जाएग ठीक है इस तरीके से एलेक्ट्रों करना करना है ठीक है नेक्स बेरीलियम होता है फूर दो पहले में आ घए दो बच गई वह दो यहां चले रहे खैक है तो चाहे तीन चारं पांच शे कितने मिल्ख सकते हैं आप 2 बच यहां लिख दिए ठीक है ऐसी करना है मैं बीच से चलना है अगर 14 यहां पर complete हो जाता तो मैं यहीं कर देती लेकिन यहां पर मैं और जद लिख नहीं सकती नाइन यह नहीं लिख सकती ठीक है क्योंकि एट से जदा एल शैल में आने सकते तो टू प्लस एट टैन तो यहां होगे बच गए फोर फोर में लिख सकती हूं क्योंकि 14 फोर फोर टीक है इसी तरीके से सेमें 17 होता है पहले में दो अट ओगये तीछ में में 75 होगे интересно क्योंकि प्रदी दोाट अर्व दें सिर्थ फोर एक भगया से करते रहना और कि और थे अमारे सुष्ट आते है क्रुंट्थ जो हमारा question है, यह तीन question आपको दिये गए हैं, पहला question हमारा आपको लिखना है number of electrons जो KLMN shell में आ सकते हैं, तो K में 2 आ सकते हैं, L में 8 आ सकते हैं, N में 18 और N में 32, ठीक है, यहां से नहीं समझ में आ रहा है, तो नीचे से लिख लेते हैं, यह देखे, यह आपका question number 1, write the number of electrons that can be accommodated in KLMN shell, तो आप लिखोगी number of electrons that can be accommodated in K shell 2, L shell में 8, M shell में 18 और N shell में 32, यह हो गया आपका answer number 1, clear, कौन से कौन से के में 2 होते हैं, L shell में 8, M में 18 और N में 32, ठीक है, चलिए, now question number 2, question 2 है, the maximum number of electrons in a shell is given by, form by formula 2N2 नहीं है, यहाँ पर, यह 2N square है, ठीक है, इसको इस तरीके से लिखना है आपको, यहाँ पर क्या लिखोगी, 2N square लिखोगी, और यहाँ पर भी क्या लिखोगी, आप 2N square लिखोगी, ठीक है, तो इस formula के हिसाब से आपको maximum number of electrons बताने, किसमे L और M shell में, ठीक है, तो देखो, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, N की value देखो, हमें पता है कि, की के लिखना है, की के लिखना है, यहाँ पर, यह 2N square, 2N square, N क्या है, L के लिखना है, 2N square, second है M, M क्या होता है, 2N square, N क्या है, M के लिखना है, 3 है, तो 2 into 3 का square, कितना होगा है, 2 into 9, 18 क्या होगा, हमारा answer होगा, ठीक है, तो यह होगे हमारा question number 2, बस ही छोटा सा ही आपका answer है, और इसमें से भी अगर आप यह वाली line कट करना चाहते हैं, तो कट कर सकते हैं, ठीक है, होगे second question, now, move to our third question, जो last question हमारा, write electronic configuration of the following elements, magnesium, sodium, chlorine, aluminium, carbon, oxygen, इन सबकी आपको electronic configuration लिखना है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लिखना, सबसे पहले name of the element, magnesium की number of electron किसने होते हैं, इसमें 12 होते हैं, K shell में 2 electrons, L में 8 और M में 2, total होगे न 12, ठीक है, तो यह तो होगी electronic configuration, magnesium की, उसके बाद sodium है, sodium में number of electrons 11 होते हैं, electronic configuration करो 2, 8, 1, होगे, 2 और 8, 10, 10 plus 1, 11, ठीक है, chlorine, chlorine 17 होते हैं, number of electrons, electronic configuration क्या होगे, को मा लगा के भी आप इसको कर सकते हैं, अगर आप table नहीं में राना चाते हैं, ठीक है, 2, 8, 7, chlorine का, aluminium, यह 13 होते हैं, तो इसकी क्या होगी, 2, 8, 3, उसके बाद carbon और oxygen, carbon का जो electrons है, वो 6 होते हैं, तो 6 को divide करो, first shell में 2, second shell में 4, oxygen का 8 होते है electrons, first shell में 2, second में 6, ठीक है, तो यह हो गया आपका question number 3, तो यह 3 questions आपकी worksheet में आपको given थे, I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई है, कोई भी doubt है, कहीं पर भी किसी भी question में, तो comment section में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको lecture अच्छा लगी, तो channel को subscribe कर सकते हैं, व